Welcome to our channel tech mechanical and electrical. आप सभी जानते हैं कि मैं जैसे बोला था चैप्टर वाइज एमसीक्यू सॉल्व कराऊंगा, वैसे मैं कराता हूं और चैप्टर वाइज थ्योरी भी मैं बताऊंगा, ठीक है। तो आज का टॉपिक रहेगा हैक्सो फ्रेम एंड ब्लेड, जो हम लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है। हर एग्ज़ाम में हैक्सो का पिच से, हैक्सो का पिच क्या है, कौन सा मेटल के लिए कौन सा पिच चाहिए, सेटिंग ऑफ टीथ क्या है, बाकी जैसे हैक्सो का ब्लेड का मटेरियल क्या है, हैक्सो को कैसे हम लोग स्पेसिफाई करेंगे, हैक्सो ब्लेड को कैसे स्पेसिफाई करेंगे, तो बहुत सारा क्वेश्चंस आता है। इसीलिए हम लोगों को सब कुछ जानना चाहिए हैक्सो का रिलेटेड जो जो पॉइंट होता है। तो आज का थ्योरी क्लास होगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो होगा निमी पैटर्न पे, ठीक है। निमी पैटर्न पे हम पढ़ाएंगे। तो देख लेते हैं आज का क्लास। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। वीडियो लाइक होता है तो मेरे को भी मोटिवेशन मिलता है। एटलीस्ट आप लोग लाइक तो कीजिए, और कुछ नहीं चाहिए, लाइक आप लोग सभी करिए अगर वीडियो अच्छा लगे। Hacksaw frame, a hacksaw frame is used along with a blade to cut metals of different section. Hacksaw frame hacksaw blade का साथ फिक्स होके डिफरेंट सेक्शन को काट सकता है, मतलब हैक्सो ब्लेड छोड़ के हैक्सो फ्रेम मेटल को काट नहीं सकते, ठीक है। ब्लेड ही मेन है। और इसको हम लोग स्पेसिफिकेशन कैसे करेंगे, अगर दुकान में जाएंगे, कोई भी शॉप में जाएंगे, तो अगर हैक्सो फ्रेम लेना है तो हम लोग को बताना पड़ेगा इसका टाइप क्या है और maximum length of blade that can be fixed, मतलब कितना साइज का ब्लेड हम लोग उस फ्रेम में फिक्स कर सकते हैं। तो अगर बात करेंगे स्पेसिफिकेशन, तो आप लोग देख सकते हैं टाइप होता है adjustable hacksaw frame tubular type, और साइज क्या है अढ़ाई सौ से तीन सौ, मतलब एट टू ट्वेल्व इंच, ठीक है। तो हम लोगों को क्वेश्चंस आता है कि हैक्सो फ्रेम हम लोग कैसे स्पेसिफाई करेंगे, तो बोलना है type and maximum length of blade that can be fixed into the frame, ठीक है। मतलब टाइप क्या होगा और कितना मैक्सिमम साइज का ब्लेड हम लोग फ्रेम में फिक्स कर सकते हैं, उसका ऊपर इसका स्पेसिफिकेशन डिपेंड करता है। और टाइप ऑफ हैक्सो फ्रेम है, हैक्सो फ्रेम का टाइप क्या क्या होता है, दो टाइप्स का होता है, एक होता है सॉलिड फ्रेम, दूसरा होता है एडजस्टेबल फ्रेम। और जो एडजस्टेबल फ्रेम है उसको दो भागों में बांटते हैं। एडजस्टेबल फ्रेम जो होता है, एक होता है फ्लैट टाइप और एक होता है ट्यूबुलर टाइप, ठीक है। तो पहले जानना है सॉलिड फ्रेम। सॉलिड फ्रेम में क्या होता है, only a blade of particular standard length can be fitted to the frame. Solid frame में क्या होता है, एक पार्टिकुलर साइज का ब्लेड ओनली फिक्स होता है, ठीक है। अगर फिक्स होता है तो 300 एम एम तो 300 एम एम होगा, अगर नहीं तो 250 एम एम होगा, ठीक है।
तो एडजस्टेबल फ्रेम के लिए क्या बोल रहे हैं, एडजस्टेबल मतलब हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं। Different standards length of blades can be fitted to the frame. मतलब बोल रहे हैं डिफरेंट स्टैंडर्ड लेंथ, मतलब डिफरेंट डिफरेंट स्टैंडर्ड जो लेंथ होता है वो लेंथ वाला ब्लेड एडजस्टेबल फ्रेम में हम लोग फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। जैसे हम लोग अढ़ाई सौ एम एम भी कर सकते हैं, तीन सौ एम एम भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, और फ्लैट टाइप देख लेते हैं कैसे फ्लैट टाइप। इधर तो फ्लैट टाइप नहीं दिया, इधर इधर सिर्फ ट्यूबुलर टाइप दिया है। एडजस्टेबल जो फ्रेम का होता है ट्यूबुलर टाइप वही दिया है। नेक्स्ट बात करते हैं adjustable frame tubular type. Adjustable frame tubular type में क्या होता है, this is the most commonly use type. Generally हम लोग adjustable frame tubular type use करते हैं। It gives a better grip, ये बेटर ग्रिप्स हम लोग अच्छा से पकड़ सकते हैं एंड कंट्रोल व्हाइल स्विंग। जब हैक्सो करते हैं तो अच्छा से पकड़ सकते हैं और अच्छा से कंट्रोल भी कर सकते हैं, ठीक है। ये आप लोग देख सकते हैं, ये सॉलिड फ्रेम और ये होता है एडजस्टेबल फ्रेम ट्यूबुलर टाइप है, हम लोग जनरली यूज़ करते हैं। Next, parts of hacksaw frame. Hacksaw frame का क्या क्या पार्ट्स हैं, अगर एक नंबर देखेंगे, एक नंबर को हैंडल बोलता है, हैंडल। दो नंबर को फ्रेम बोलता है, ठीक है, फ्रेम। तीन नंबर को tubular frame with holes for length adjustment, ये लेंथ एडजस्टमेंट के लिए होता है। अगर बड़ा करना है तो लास्ट में लगाना, छोटा करना है तो बीच में लगाना, और भी छोटा करना है तो लास्ट में लगाना, ठीक है। और फोर होता है रिटेनिंग पिंस, इधर दो पिंस रहता है, ठीक, इधर तो फिक्स होता है, इधर एक पिंस रहता है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं रिटेनिंग पिंस, हम लोग को डालना पड़ता। फिक्स्ड ब्लेड होल्डर जो फाइव है इसको बोलते हैं फिक्स्ड ब्लेड होल्डर, ठीक है, इधर फिक्स्ड ब्लेड होल्डर होता है, ब्लेड को पकड़ता है। एडजस्टेबल ब्लेड होल्डर सिक्स, इधर जो सिक्स होता है वो होता है एडजस्टेबल ब्लेड होल्डर, उसको हम लोग टाइट करके मतलब एडजस्ट कर सकते हैं, जितना साइज का ब्लेड होगा उसका अकॉर्डिंग हम लोग टाइट करेंगे, ठीक है, वो होता है एडजस्टेबल ब्लेड होल्डर। और ये होता है विंग नट, ठीक है, विंग नट। नेक्स्ट, ये hacksaw blade is made of either low alloy steel और हाई स्पीड स्टील। जो हैक्सो ब्लेड होता है, हैक्सो फ्रेम का तो अभी बात कर, कर रहे थे, तो हैक्सो जो ब्लेड होता है, जो एक हैक्सो ब्लेड होता है ऐसे ऐसे जो होता है, तो हैक्सो ब्लेड बनता है लो एलॉय स्टील से, नहीं तो हाई स्पीड स्टील से, ठीक है। तो हम लोग मटेरियल के ऊपर डिपेंड करेंगे कौन सा मटेरियल हम लोग कटने जा रहे हैं। Available in standard length of 250 और 300 mm, ठीक है। और जो लेंथ होता है दो अवेलेबल लेंथ, एक होता है 250 और दूसरा होता है 300 mm, जो इंच में होता है 8 इंच और एक होता है 12 इंच, ठीक है। जो ब्लेड, ब्लेड के बारे में अभी बात कर रहे थे, ये ब्लेड, ठीक है।
तो बोला parts of hacksaw blade, hacksaw blades का पार्ट क्या क्या है। तो ये जो होता है पीच, जो बैक पोर्शन होता है इसको बैक एज बोलते हैं। साइड आप लोग देख सकते हो, इसका दो साइड रहता है, एक साइड इधर रहता है, एक साइड उधर रहता है। और इधर से पिन होल से वन पिन होल से सेकेंड पिन होल तक जो डिस्टेंस होता है उसको लेंथ बोलता है, ब्लेड का लेंथ। और जो ब्लेड अगर ऐसे होगा तो इसका सेंटर पोर्शन को सेंटर लाइन बोलते हैं, ठीक है। और पिन होल्स तो आप लोग देख सकते हैं, जहाँ पे पिन हम लोग फिक्स करते हैं, रिटेनिंग पिन्स को हम लोग फिक्स कर सकते हैं। इधर दो पिन होल है देख सकते हैं। नेक्स्ट हैक्सो ब्लेड का भी टाइप्स होता है, जैसे हैक्सो फ्रेम का टाइप्स था, एक होता है सॉलिड और एक होता है एडजस्टेबल। एडजस्टेबल को होता है एडजस्टेबल फ्रेम फ्लैट टाइप और दूसरा होता है एडजस्टेबल फ्रेम ट्यूबुलर टाइप। वैसे हैक्सो ब्लेड का होता है all hard blade, flexible blade. All hard हम लोगों को पता चल गया, ऑल हार्ड मतलब पूरा हार्ड होता है। The full length of the blade between pins is hardened. बोल रहा है जो फुल लेंथ होता है इसका लेंथ कहाँ से कहाँ तक होता है, एक पिन होल से एक पिन होल से दूसरा पिन होल तक, ठीक है। तो पूरा हार्ड है। और it is used for harder materials. एक कहाँ यूज़ होता है, जब पे बहुत हार्ड मटेरियल होता है उसको काटने के लिए यूज़ होता है, जैसे tool steel, die steel, high carbon steel को काटने के लिए हम लोग ऑल हार्ड ब्लेड यूज़ करेंगे, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है उसको काटने के लिए। और फ्लेक्सिबल ब्लेड हम लोग कहाँ यूज़ करेंगे, only the teeth portion are hardened. Only teeth जो पोर्शन है, इधर जो टीथ पोर्शन है, ये जो टीथ पोर्शन है, टीथ पोर्शन सिर्फ हार्डन है, ठीक है। Because of their flexibility, flexibility होने के कारण this blades are useful for cutting along curve lines. Flexibility होने के कारण ये ब्लेड जो कर्व लाइन का साथ भी काट सकते हैं। मतलब हार्ड ब्लेड क्या है, एक मेटल है, इसको सिर्फ सीधा काट सकते हैं, लेकिन जो फ्लेक्सिबल ब्लेड है उसका सिर्फ टीथ पोर्शन हार्ड है, इसलिए वो फ्लेक्सिबल है, बाकी पोर्शन वो फ्लेक्सिबल है। कोई भी एक कर्व सरफेस में काटना है तो वो कर्व सरफेस में काट सकती है, क्योंकि बाकी जो ब्लेड का जो पोर्शन हो और फ्लेक्सिबल हो, फ्लेक्सिबल हो सकता है, लेकिन हार्ड ब्लेड में क्या होता है, पूरा हार्ड होता है, थोड़ा सा भी बेंड हो जाएगा तो टूट जाएगा, बहुत ज़्यादा हार्ड होता है तो ब्रिटल भी होता है ना, इसीलिए बोला flexible blade should be thinner than all hard blades. Flexible blade thinner होता है हार्ड ब्लेड से, ठीक है। ये जो ऑल हार्ड ब्लेड था ये थोड़ा थिक होता है और फ्लेक्सिबल ब्लेड थोड़ा थिन होता है, ठीक है। पिच ऑफ द ब्लेड, तो सभी स्टूडेंट जानते हैं पिच किसको बोलते हैं। सेम हैक्सो जो जो फाइल का पिच होता है वो और जो थ्रेड का जो पिच होता है सेम है, ठीक है। मतलब कोई भी एक पॉइंट से जो कॉरेस्पॉन्डिंग पॉइंट होता है उसका डिस्टेंस को बोलते हैं पिच। जैसे अगर थ्रेड का बात करेंगे, थ्रेड में क्या होता है, एक पॉइंट से जो कॉरेस्पॉन्डिंग नेक्स्ट पॉइंट होता है उसका बीच में जो डिस्टेंस होता है उसको बोलता है पिच। सेम है हैक्सो टीथ में भी सेम है, ऐसे ऐसे जो टीथ होता है ना, एक पॉइंट से कॉरेस्पॉन्डिंग पॉइंट नेक्स्ट पॉइंट तक डिस्टेंस को बोलता है पिच, ठीक है। तो बोल रहा है the distance between adjacent teeth, जो एडजेसेंट टीथ होता है उसका बिटवीन जो डिस्टेंस होता है is known as pitch of the blade. तो देख लेते पिच किसको बोलता है, जैसे मैं बोला ए पॉइंट से ए पॉइंट को पिच बोलता है। जब भी पिच वर्ड आएगा पिच मतलब सेम होता है, चाहे वो हैक्सो के लिए चाहे फाइल या स्क्रू थ्रेड, सेम है, ठीक है। तो पिच क्या क्या है, कोर्स पिच एक होता है, मीडियम होता है और फाइन होता है। कोर्स पिच होता है 1.8 mm, मीडियम पिच का अंदर आता है 1.4 और एंड 1 mm, और फाइन पिच के अंदर आता है 0.8 mm। तो इसका यूज़ कहाँ कहाँ होता है वो हम बताएंगे अभी, ठीक है। नेक्स्ट, हैक्सो ब्लेड को हम लोग कैसे स्पेसिफाई करेंगे। पहले तो हम किए थे हैक्सो फ्रेम को स्पेसिफाई। हैक्सो फ्रेम को कैसे किया था, हैक्सो फ्रेम को इसका टाइप क्या था और था उसका maximum length of blade that can be fixed into the frame. Maximum length कितना होता है ब्लेड का जो हम लोग उधर फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी जानना है हैक्सो ब्लेड का स्पेसिफिकेशन। अगर कोई भी शॉप में जाएंगे हैक्सो ब्लेड लेना है तो हम लोगों को क्या बोलना पड़ेंगे, hacksaw blades are specified by the length, pitch and type of material. पहले हम लोगों को बोलना पड़ेगा इसका लेंथ क्या है, 300 mm या 250 mm। पिच क्या होगा, कोर्स पिच होगा क्या, फाइन पिच होगा क्या, मीडियम पिच होगा। पिच हम लोगों को बोलना पड़ेगा 0.8 या 1.8 या 1.4 या 1, ठीक है। और मटेरियल क्या बोलना पड़ेगा, ए, दो मटेरियल होता है ना, लो एलो स्टील और एक होता है हाई स्पीड स्टील। तो हम लोगों को बोलना पड़ेगा कि एच एस एस या एल ए, ठीक है। बोल रहे था width and the thickness of blade is standardize, मतलब जो विड्थ होता है और थिकनेस होता है वो स्टैंडर्ड होता है, ठीक है। जैसे अगर हम लोग स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, जैसे तब बताया था कि हैक्सो फ्रेम का स्पेसिफिकेशन बताया था, तो अभी हम बात करेंगे हैक्सो ब्लेड का स्पेसिफिकेशन के बारे में। हैक्सो ब्लेड का स्पेसिफिकेशन पहले बता दिया, लेंथ, लेंथ क्या है, लेंथ बता दिया 300, पिच क्या है 1.8, और क्या है टाइप ऑफ मटेरियल, तो लो एलॉय भी होता है और एक होता है हाई स्पीड स्टील, तो लो एलॉय बोल दिया। और एक बोला है ना कि ऑल हार्ड ब्लेड, इधर ऑल हार्ड होगा क्या फ्लेक्सिबल होगा वो भी तो बोलना पड़ेगा, नहीं तो ऑल हार्ड का अगर नहीं चाहिए तो हम लोग ऑल हार्ड ले लेंगे तो गलती हो जाएगा ना, तो हम लोगों को फ्लेक्सिबल या ऑल हार्ड हम लोगों को बोलना पड़ेगा, इसलिए ये होगा हैक्सो का स्पेसिफिकेशन, ठीक है, हैक्सो ब्लेड का स्पेसिफिकेशन। नेक्स्ट, To prevent the hacksaw blade binding while penetrating into material and to allow free movement of the blade. ठीक है, बोल रहा है जब हम लोग कोई भी मेटल में, अगर सोच लो एक मेटल है, ठीक है, एक मेटल है, एक मेटल है, तो ऐसे हम लोग ब्लेड से काट रहे हैं, तो बोल रहा है to prevent the hacksaw blade binding while penetrating. जब हम लोग ब्लेड को मेटल के अंदर घुसाते हैं तब कोई भी अगर बाइंडिंग मतलब, मतलब बेंड हो जाता कि कुछ भी ना हो जाता, इसीलिए, और to allow free movement of the blade, blade को फ्री मूवमेंट देने के लिए क्या होता है, the cut is broader than the thickness of the hacksaw blade. जो काट होता है ना, ये जो काट होता है वो हैक्सो ब्लेड का अगर थिकनेस इतना होगा लेकिन काट थोड़ा बड़ा हो जाएगा। क्योंकि क्यों? To prevent the hacksaw blade while binding, hacksaw काटने का टाइम फ्री मूवमेंट पाने, पाने के लिए, नहीं तो अगर इतना अगर ब्लेड का थिकनेस है और इतना ही मेटल काटेंगे तो क्या होगा, जैम्प हो जाएगा ना, तो एक काट नहीं पाएगा, जैम्प हो जाएगा, तो अगर थोड़ा सा भी बेंड हो जाएगा तो ब्लेड टूट जाएगा, अगर ऑल हार्ड ब्लेड होगा तो कोई भी ब्लेड होता तो। तो इसीलिए हम लोगों को जो काट होता है वो थिकनेस ऑफ द ब्लेड से बड़ा होता है। ठीक है, this is achieve by the setting of the teeth, इसको बोलता है सेटिंग ऑफ टीथ। तो एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन होता है, होता है सेटिंग ऑफ टीथ क्या है। तो सेटिंग ऑफ टीथ कुछ नहीं है, जो हैक्सो ब्लेड होता है उसका जो थिकनेस होता है, ठीक है, उससे काट का साइज बड़ा होता है। क्यों होता है? उसको फ्री मूवमेंट, हैक्सो ब्लेड को फ्री मूवमेंट देने के लिए, और हैक्सो ब्लेड अगर बाइंडिंग ना हो जाता है इसीलिए हम लोग ब्लेड को छोटा करते हैं, ठीक है, और इसका काट जो होता है बड़ा हो जाता है। तो क्यों होता है? ये होता है सेटिंग ऑफ टीथ के लिए। तो सेटिंग ऑफ टीथ दो टाइप्स का होता है, एक होता है स्टैगर्ड सेट और दूसरा होता है वेब सेट। ठीक है, तो स्टैगर्ड टीथ में क्या होता है, ऑल्टरनेट टीथ और group of teeth are staggered, ऐसे स्टैगर्ड फॉर्म में रहता है, एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर। ठीक है, इसलिए ब्लेड का जो थिकनेस होता है उससे बड़ा वो काट करते हैं। ठीक है, काट का साइज बड़ा हो जाता है ब्लेड का जो थिकनेस होता है उससे। और क्या बोल रहा है, the arrangement helps for free cutting and provides good chip clearance. ये जो अरेंजमेंट है वो फ्री कटिंग करने के लिए मदद करता है, नहीं तो ये जो अगर जो ब्लेड का थिकनेस अगर इतना होगा और इतना मेटल कटेगा तो ये फ्री मूवमेंट नहीं होगा, जैम्प हो जाएगा, इसीलिए कटने में हम लोग को दिक्कत होगा। अब दिक्कत होता है, हम लोग थोड़ा ज़्यादा क्षमता दिखाएंगे तो क्या होगा, ब्लेड टूट जाएगा। इसीलिए हम लोगों को ये गुड चिप क्लियरेंस भी देता है, चिप भी अच्छा से निकलता है और फ्री कटिंग भी होता है। ठीक है, next web set. In this teeth of the blade are arrange in the web form.
इस टाइप में जो टीथ होता है वो वो वेव फॉर्म में रहता है। वेव फॉर्म में मतलब क्या होता है, स्टैगर सेट में कैसे था, स्टैगर सेट में ऐसे ऐसे था, एक इधर था तो एक इधर था, एक इधर था, इधर था, ठीक है। और वेव फॉर्म में क्या होगा, वेव फॉर्म में ऐसे होगा, अगर ऐसे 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 बढ़ता रहेगा तो फिर ऐसे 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 बढ़ता रहेगा, मतलब समुद्र में जैसे वेव होता है वैसे उस टाइप का, ठीक है। <clears throat> तो आप लोग देख सकते हैं ये भी फ्री कटिंग के लिए देता है, फ्री मूवमेंट पाने के लिए। तो सेटिंग ऑफ टीथ का जो मेन उद्देश्य होता है, जो मेन पर्पस होता है वो होता है जो ब्लेड का थिकनेस होता है उससे बड़ा काट काटने का, क्योंकि उस ब्लेड को वो फ्री मूवमेंट देता है। ब्लेड अच्छा से मेटल को काट सकते, कोई भी जैम्प नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, ठीक है। तो जो पिच होता है और सेट, कौन सा सेट के अंदर कौन सा पिच आता है, जो वेव फॉर्म होता है वो बहुत ही मतलब फाइन पिच होता है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं वेव जो सेट है वो zero point eight M M pitch है उसका, और कभी कभी वन एम एम पिच जो होता है वो स्टैगर्ड का भी अंदर आता है और वेव का भी अंदर आता है, और ओवर वन एम एम मतलब वन एम एम से ज़्यादा जो होता है वो स्टैगर्ड टीथ का अंदर आता है, ठीक है। For best result the blade with the right pitch should be selected and fitted correctly. बोले बेस्ट रिजल्ट, अच्छा रिजल्ट पाने के लिए हम लोग को जो करेक्ट पिच वाला ब्लेड हम लोग को यूज़ करना चाहिए और फिटेड करेक्टली, हाँ अच्छा से ठीक से फिट करना चाहिए। Selection of the blade, blade कैसे सिलेक्शन करना है, कौन सा मेटल के लिए क्या ब्लेड सिलेक्ट करेंगे ना, तो selection of the blade depends upon, जो सिलेक्शन ऑफ द ब्लेड किसका ऊपर डिपेंड करता है, the shape of the blade and the hardness of the material to be cut. कौन सा मेटल का हम लोग काटने जा रहे हैं, अगर टूल स्टील को काटने जाएंगे तो हम लोग को ऑल हार्ड ब्लेड लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर H S S A C S को काटना पड़ेगा, मतलब हाई कार्बन स्टील को काटना पड़ेगा, तो क्या लेना पड़ेगा हम लोग को, हम लोग को ऑल हार्ड ब्लेड लेना पड़ेगा, ठीक है। वैसे ही बोल रहा है कि शेप क्या है, शेप भी जानना पड़ेगा ना। अगर शेप अगर राइट स्ट्रेट होगा तो ठीक है, नहीं तो अगर कर्व शेप में काटना है तो हम लोग क्या लेंगे, फ्लेक्सिबल ब्लेड लेंगे। तो सिलेक्शन, ब्लेड को कैसे सिलेक्शन करेंगे, हम लोगों को पहले देखना है मटेरियल का हार्डनेस क्या है, वो बहुत ज़्यादा हार्ड होगा तो ऑल हार्ड ब्लेड लेंगे, और शेप क्या है, शेप अगर स्ट्रेट करना है तो ऑल हार्ड ब्लेड लेंगे, ठीक है। Next pitch selection, pitch selection हम लोग कैसे करेंगे, for soft material such as bronze, brass, soft steel, cast iron, heavy angles, it is used 1.8 mm pitch. जो सॉफ्ट मटेरियल होता है brass, bronze, soft steel, cast iron, heavy angles जो काटना है उसके लिए हम लोग 1.8 mm पिच यूज़ करते हैं। More chip clearance, more chip clearance होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा पिच हम लोग यूज़ करते हैं सॉफ्ट मटेरियल के लिए। तो कभी-कभी एग्जाम में पूछता है 1.8 mm हम लोग को पिच कहाँ यूज़ करना चाहिए, तो सॉफ्ट मटेरियल के लिए यूज़ करना चाहिए और सॉलिड ब्रास ब्रोंज के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। तो दोनों हम लोग की याद रहना चाहिए।
For tool steel, high carbon steel, high speed steel, high speed steel, tool steel और हाई कार्बन स्टील के लिए पिच क्या होगा, वन पॉइंट फोर एम एम, ठीक है। और angle iron, brass tubing, copper, iron pipe, E T C, इसके लिए क्या पिच होगा, वन एम एम पिच होगा। ज़्यादातर क्वेश्चंस एग्जाम में आता है, एक बोल देता है कि सॉफ्ट मेटल काटने के लिए हम लोगों को कौन सा पिच लेना चाहिए, वन पॉइंट एट एम एम। बोल देता है कि सॉलिड ब्रास और ब्रोंज को काटने के लिए कौन सा हम लोग पिच लेते हैं, वन पॉइंट एट एम एम। और एक आता है जो थिन ट्यूबिंग होता है और सीट मेटल वर्क होता है, उसके लिए हम लोग कौन सा पिच लेना चाहिए, थिन ट्यूबिंग के लिए, थिन ट्यूबिंग के लिए zero point eight M M pitch लेना चाहिए। और एक होता है हार्ड मेटल के लिए हम लोग को कौन सा पिच लेना चाहिए, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा तो zero point eight M M pitch लेना चाहिए, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा तो, ठीक है। तो क्यों हार्ड मेटल के लिए zero point eight M M pitch लेते हैं, क्योंकि अगर एक हार्ड मेटल है और पिच अगर इतना बड़ा बड़ा हो जाएगा तो थोड़ी ना मेटल को काट पाएगा टीथ, इसीलिए बहुत ज़्यादा गैप हो जाएगा तो काट नहीं पाएगा, इसीलिए हम लोग को पिच zero point eight M M लेना पड़ेगा। पिच मतलब क्या, एक टीथ से एक टीथ का डिस्टेंस, अगर हार्ड मेटल के इतना बड़ा बड़ा डिस्टेंस हो जाएगा तो ये मेटल काटेगा कैसे, जंप हो जाएगा ना, और अगर छोटा छोटा पिच होगा तो धीरे धीरे अच्छा से कटेगा। तो आज का था टोटल Hacksaw Chapter, जो हैक्सो का क्वेश्चंस आता है, हैक्सो रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आता है, इधर से क्वेश्चंस आएगा, इधर से बाहर कोई भी क्वेश्चंस नहीं आएगा। तो 95% चांस है इधर से क्वेश्चंस एग्जाम में आएगा, क्योंकि ये निमी का बुक है, निमी से क्वेश्चंस आता है ज़्यादातर क्वेश्चंस। तो आज का अगर वीडियो मैं जैसे डिस्कशन किया, अगर आप लोगों को अच्छा लगा और, और भी अच्छा अच्छा चैप्टर जैसे हीट ट्रीटमेंट का बारे में अगर बात करना है, फोर्जिंग, कोई भी अगर चैप्टर रिलेटेड अगर डिस्कशन करना है तो कमेंट बॉक्स में बताना। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल के जरूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना और फ्रेंड के साथ शेयर कर देना, ठीक है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, बाय।